वीडियो और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डॉक्यूमेंट फीचर की। एक्चुअली uh, अगर आपके पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो आप किसी भी मैसेज कंटेंट के साथ उसको ऐड करना चाहते हैं या उसको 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 पुश करना चाहते हैं like any PDF any Excel sheet तो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और जब आप अपलोड करेंगे तो वो डेटा आपका लाइब्रेरी में आ जाता है और एक मिनी यूआरएल और शॉर्ट यूआरएल क्रिएट हो जाता है और उस यूआरएल को आप यूज़ कर सकते हैं, उस यूआरएल को आप यूज़ कर सकते हैं अपने किसी भी मैसेज के अंदर लाइक WhatsApp Marketing के अंदर व्हाट्सअप या कोई भी टेम्पलेट जिसके साथ, जिसमें आप उस यूआरएल को ऐड करना चाहते हैं या उस पर्टिकुलर कंटेंट को दिखाना चाहते हैं। तो प्रोसेस बहुत सिंपल है, आपको जाना है डॉक्यूमेंट्स के अंदर then click on upload new. आपको जो भी फाइल अपलोड करनी है उसकी जो मैक्सिमम साइज़ लिमिट है वो टू एम बी है। फाइल्स जो अलाउड हैं वो जेपीजी और ये बाकी के सारे फॉर्मेट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। आपको सिंपली फ़ाइल का नाम देना है और चूज़ उस फाइल को चूज़ करनी है और यहाँ पे आप सेव करेंगे तो डेटा इसके अंदर अपलोड हो जाएगा। अगर आपको देखना है कि कौन सा फाइल का क्या यूआरएल है तो डॉक्यूमेंट में जाके लाइब्रेरी में जाके आप देख सकते हैं। इस तरीके से यूआरएल बन जाते हैं। तो इस वीडियो में इतना। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे रिपोर्ट्स को हम यूज़ कर सकते हैं और अगर आपको कस्टम रिपोर्ट चाहिए तो वो आपको कैसे मिलेंगी। Thank you.